तो हेलो हेलो, कैसे हो? मेरा नाम है अविनाश और मैं आप सबका welcome करता हूँ मेरे खुद के यूट्यूब चैनल पर Dhaaked review पे। और आज मैं एक SONY LIV का शो लेके आया हूँ जिस शो का नाम है TABBAR। और इस शो को हमें देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए, और ये शो हमको ऐसा क्या नया दिखाता है और मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा इस शो को देखते समय, इस वीडियो में हम ये डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए रिव्यू शुरू करते हैं। और इस शो का जॉनर है सस्पेंस थ्रिलर और इस शो को IMDb पे 8.9 की रेटिंग मिली है आउट ऑफ 10 की। भाई रेटिंग से समझ सकते हो कि यह मूवी कितनी ऑसम होने वाली है। और इस शो में ना कुल मिलाकर 8 एपिसोड होने वाले हैं और पर एपिसोड 40 मिनट के आसपास होगा और पूरी सीरीज ना 5 घंटे के आसपास पहुंच जाएगी। और ये शो एक धमाकेदार शो होने वाला भाई, इस शो को गलती से ही मिस मत करना। और इस शो ना आपको कहीं ना कहीं एक जर्नी पे लेके जाएगा। और इस शो को देखने से पहले ना भाई एक्सपेक्टेशन थी नहीं कि ये शो इतना अच्छा परफॉर्म करेगा, लेकिन भाई इस शो को देखने के बाद ना आपका नजरिया बदल जाएगा, क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस और क्या आप पे इम्पैक्ट करता है ये सारी चीज़ें आपको शो में देखने को मिलेगी। और ये शो आपको टोटली इम्प्रेस कर देगा। और ये पूरा शो ना एक फैमिली के इर्द गिर्द घूमता है, जिस फैमिली में ना एक मर्डर हो जाता है और वो मर्डर किसका होता है और इन्वेस्टिगेशन के दौरान पुलिस वालों को पता चलता है ये फैमिली कल्पिट है या नहीं, ये सारी चीज़ें आपको शो में देखने को मिलेगी। और इस शो की स्टोरी ना मुझे कहीं ना कहीं दृश्यम मूवी से इंस्पायर लगती है। और इस शो में भाई जितने भी एक्टर्स हैं ना उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। अगर इस शो के कैरेक्टर डेवलपमेंट की बात करें ना, अगर गगन अरोरा के कैरेक्टर की बात करें ना, तो वो दिल्ली में रहता है और पढ़ता है और वहाँ पे IPS की तैयारी करता है। और वो दिल्ली से पंजाब आता है कुछ छुट्टियां मनाने के लिए कि अपनी फैमिली के साथ कुछ समय बिताए। और अगर गगन के छोटे भाई की बात करें तो वो एक यूट्यूबर बनना चाहता है, एक सिंगर बनना चाहता है, लेकिन उसके पास ना कहीं ना कहीं पैसे होने की वजह से ना वो एक अच्छा कैमरा नहीं लेके आ पाता। और अगर पवन मल्होत्रा के कैरेक्टर की बात करूँ ना, तो एक रिटायर पुलिस है और उनकी एक किराने की दुकान है और उनके पिंड में ना बहुत इज्जत है और उनका एक सपना होता है कि अपने बेटे को ना एक IPS के रूप में देखना, और वो उसको देख पाएंगे या नहीं, ये सारी चीजें आपको शो में देखने को मिलेगी। अगर सुप्रिया पाठक के कैरेक्टर की बात करें ना, तो वो इस शो में हाउस वाइफ के तौर पर दिखाई देगी। और रणवीर शौर्य के कैरेक्टर की बात करें ना, तो वो एक MLA है और उसके भाई का एक वीडियो वायरल होने की वजह से उसको लगता है कि कहीं ना कहीं मैं ये इलेक्शन हार ना जाऊं। इस शो के अगर बेस्ट एक्टर की बात की जाए ना, तो इस शो में पवन मल्होत्रा का कैरेक्टर है वो मुझे भाई सबसे अच्छा लगा, क्योंकि इस शो में वो अपनी फैमिली को बचाने के लिए ना भाई कितने मर्डर करते हैं और कितने सारे क्राइम करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको शो में देखने को मिलेगी। कभी कभी तो ये लगता है कि पवन मल्होत्रा का कैरेक्टर भाई इस हद तक जा सकता है अपनी फैमिली को बचाने के लिए। अगर इस शो की स्टोरी के बारे में बात की जाए ना, तो इस शो में जो गगन अरोरा का कैरेक्टर है वो पंजाब जाता है अपनी फैमिली के साथ कुछ छुट्टियां मनाने के लिए, लेकिन जैसे ही वो घर पे जाता है ना, तो उसका जो छोटा भाई होता है ना, वो बोलता है कि भाई मैंने तेरे को मोबाइल के लिए बोला था, तू मेरे लिए मोबाइल लेके आया? तो बोलता है कि यार पालिका बाजार बंद था इसलिए मैं लेके नहीं आ पाया। लेकिन जब वो उसका बैग रखने के लिए ऊपर जाता है ना, तो उसे लगता है कि शायद उस बैग में मेरे लिए कुछ हो, और जैसे ही वो बैग खोलता है ना, तो उसमें एक बॉक्स होता है और उस बॉक्स को लेके ना अपने दोस्त के घर चले जाता है वीडियो बनाने के लिए और सोचता है कि उसमें मोबाइल होता है। लेकिन जो गगन का कैरेक्टर ना वो उस दिन आ रहा होता है ना ट्रेन में, तो दारू पी लेता है और जिसकी वजह से ना उसका बैग उसके दोस्त के बैग से एक्सचेंज हो जाता है और उसका जो दोस्त होता है ना घर पे आ जाता है कि यार तेरा बैग और मेरा बैग सेम है, जिसकी वजह से हम दोनों के बैग एक्सचेंज हो गए हैं और इसमें तेरा सामान है और तेरा ड्राइविंग लाइसेंस है, जिसकी वजह से मुझे पता चला कि तू रहता क्या है, तो यार मुझे मेरा बैग दे दे। और जैसे ही वो उसका बैग दे देता है ना तो वो वहाँ से चले जाता है। और लेकिन वो पर्सन ना वापस आ जाता है, बोलता है कि यार इस बैग में से ना इंपॉर्टेंट बॉक्स मिसिंग है। तो बोलता है यार मैंने तेरे बैग को बिल्कुल नहीं छोड़ा, लेकिन वो भाई ताव में आ जाता है और वहीं पर गन निकाल लेता है और पूरी फैमिली पे गन पॉइंट करके कहता है कि वो बॉक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर मुझे वो बॉक्स नहीं मिला ना तो तुम सबको मैं जान से मार दूंगा। और जैसे उसका छोटा भाई वहां पे आता है ना तो उसके मुंह में भाई वो गन डाल देता है और बोलता है कि जल्दी से वो बैग ढूंढो। तो भाई आगे क्या होता है शो में, ये सारी चीजें आपको शो में देखने को मिलेगी। शो को देखते समय ना भाई आप जरा सा भी भाई बोर नहीं होंगे। ये शो बहुत इंटरटेनिंग शो है और इस शो में भाई ट्विस्ट और टर्न इतने आएंगे ना कि भाई आप देख के हैरान हो जाओगे। उस बॉक्स में ऐसा पीला क्या होता है और फैमिली को इतनी क्यों प्रॉब्लम उठानी पड़ती है, ये सारी चीज़ें आपको शो में देखने को मिलेगी। और इस शो के बारे में आपको ज़्यादा नहीं बताऊंगा वरना इस शो को देखने का ना आपका मज़ा ख़राब हो जाएगा। और ये शो आपको SONY LIV की स्ट्रीमिंग सर्विस पे देखने को मिल जाएगा हिंदी में। और ये शो अगर आपने देखा है ना तो आपको कैसे लगा है मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। तो भाई इस वीडियो में इतने। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ भाई वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। और मेरे टेलीग्राम और इंस्टाग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में। Okay bye, take care.